स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel ExAm Warriors में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके सवालों पर जो कि पटवार भर्ती परीक्षा से जुड़े थे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है और उसके पश्चात अभ्यर्थियों के यही सवाल है कि कब तो प्रोविजनल लिस्ट जारी होगी और कब उन प्रोविजनल लिस्ट में शामिल अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, कब तक फाइनल रिजल्ट आएगा और कब मिलेगी ज्वाइनिंग। तो इन सभी पर हम आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। इससे पहले मैंने आपको डिटेल में जानकारी दी थी, लेकिन आज के वीडियो में चूँकि ये छोटा सा वीडियो है तो इसमें हम उस डेट के बारे में जानेंगे कि कब तक आपके इन सवालों के जवाब मिल जाएंगे, यानी कि कब आपकी प्रोविजनल लिस्ट आएगी, कब इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा और कब जो है आपका फाइनल रिजल्ट आएगा और कब तक आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। तो आज का वीडियो आपको ध्यान से देखना है। सबसे पहली बात यह है कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। जिनका भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रह गया था, इनके जो सम्मिलित नहीं हुए थे उनका भी कंप्लीट हो चुका है और अब फाइनल रूप से आपके डॉक्यूमेंट अधीनस्थ बोर्ड जा चुके हैं और अब आने वाले कुछ ही दिनों में आपकी प्रोविजनल लिस्ट भी जारी हो जाएगी। प्रोविजनल लिस्ट जारी होने के पश्चात जिनका भी उसमें कैंडिडेट का नाम होगा, जिन भी कैंडिडेट के डॉक्यूमेंट अधूरे रह गए थे, डॉक्यूमेंट अधूरे का मतलब है कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जो आपके अधूरे रह गए थे, जिनके बिना आपका डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं माना जाएगा, उन सभी को उन डॉक्यूमेंट के साथ एक निश्चित तारीख को बुला लिया जाएगा। उस तारीख पर जो भी अभ्यर्थी उपस्थित होंगे, जिनके भी डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो जाएंगे, उन्हें फाइनल रूप से चुना जाएगा फाइनल रिजल्ट के लिए। यानी कि जिनके भी डॉक्यूमेंट अधूरे रह गए हैं, वहाँ पर साफ लिखा हुआ आएगा जब लिस्ट जारी होगी कि अगर आपने अभ्यर्थियों ने इस तारीख तक अपने डॉक्यूमेंट जमा नहीं करवाए हैं तो डॉक्यूमेंट वे जो है बाहर होने का जिम्मेदार वे स्वयं होंगे। इस प्रकार का एक नोट उसमें लिखा हुआ रहता है। तो इस पर ध्यान में रखते हुए आपको अपने डॉक्यूमेंट, अगर आपका कोई भी डॉक्यूमेंट बकाया है यानी कि बाकी रह चुका है, तो उसे आपको ज़रूर लेकर जाना है उस दिन जब भी आपकी डेट आएगी। और अभी जो लिस्ट जारी होने वाली है इसमें आप अपना नाम देखकर उसमें जो आपका डॉक्यूमेंट रह गया है वो भी आप पता लगा सकते हैं कि आपको कौन सा डॉक्यूमेंट रह गया है। तो ये लिस्ट जो है जल्द ही जारी होगी। अगर इसके बारे में बात करें तो ये लिस्ट जो है ये अगले आने वाले पंद्रह दिनों में जारी होगी, यानी कि प्रोविजनल लिस्ट पंद्रह मई तक जारी हो जाएगी। इसके बाद अगर बात करें तो जिनका भी नाम आएगा प्रोविजनल लिस्ट में, उन सभी का पच्चीस मई तक डॉक्यूमेंट कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि एक तरीके से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उसी दिन कंप्लीट होगा जब प्रोविजनल लिस्ट में शामिल अभ्यर्थी अपना डॉक्यूमेंट जमा करा देंगे, यानी कि इस डेट तक ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट माना जाएगा। अभी भी डॉक्यूमेंट जिनके अधूरे हैं इसलिए इसे जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं हुआ है। आपका जो डॉक्यूमेंट है ये पच्चीस मई तक मांग लिए जाएंगे जिनके भी अधूरे हैं, और उन्हें जमा कराने बहुत ज़रूरी है, नहीं तो उन्हें डॉक्यूमेंट से बाहर कर दिया जाएगा। आप यही मान के चलिए, अगर आपका उसमें नाम आ जाता है और अगर आप डॉक्यूमेंट जमा नहीं कराते हैं तो आप एक तरीके से उससे बाहर हो जाते हैं, चाहे आपके कितने भी नंबर रहे हो। तो डॉक्यूमेंट जमा कराने आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
इसके बाद अगर बात करें डॉक्यूमेंट जमा हो जाते हैं तो इसके पश्चात बोर्ड को सिर्फ एक ही काम रहता है, वो है आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट जारी करना, यानी कि आपका फाइनल रिजल्ट एक तरीके से जारी कर देना। और ये फाइनल परिणाम आपका 10 से 12 जून के मध्य जारी हो सकता है, यानी कि 10 जून से लेकर 12 जून तक आपका फाइनल परिणाम पक्के रूप से जारी कर दिया जाएगा, जिसमें कि लगभग 5610 अभ्यर्थियों के रोल नंबर होंगे और इन सभी को एक डेट दे दी जाएगी ज्वाइनिंग के लिए। ये जो ज्वाइनिंग की डेट आपको मिलने वाली है ये हो सकती है 1 जुलाई से 11 जुलाई तक, यानी आपको ज्वाइनिंग की जो डेट मिल जाएगी वो है 1 से 11 जुलाई के मध्य आपको ज्वाइनिंग की डेट दे दी जाएगी। उसमें साफ साफ लिखा होगा कि आप सभी को इस तारीख तक ज्वाइन कर लेना है। अगर अभ्यर्थी इस तारीख तक ज्वाइन नहीं करते तो उन्हें एक अंतिम रूप से डेट दी जाती है कि आपको कुछ भी करके इस तारीख तक आपका जो है ज्वाइनिंग ले लेनी है। अगर अभ्यर्थी उसे ज्वाइन नहीं करते हैं तो इसके पश्चात वेटिंग लिस्ट वाले कैंडिडेट को उन पदों के लिए चुना जाता है। तो अभी तक हम यही मान के चलते हैं कि 5610 अगर पोस्ट है तो यहाँ पर लगभग 500 से 600 स्टूडेंट ऐसे होंगे जो यहाँ पर ज्वाइन नहीं करेंगे। ये पूरी पूरी एक तरीके से संभावना है कि मान लीजिए 500 से 600 अभ्यर्थी ज्वाइन नहीं करते हैं अंतिम रूप से, तो उनकी जगह वेटिंग लिस्ट में से 600 अभ्यर्थियों को चुना जाता है जो कि मेरिट के आधार पर होते हैं, यानी कि जिनके मेरिट क्रमांक 5611, 612 ऐसे करते करते नीचे तक चले जाते हैं, तो ऐसे 500 से 600 स्टूडेंट को उसमें शामिल किया जाएगा और उन्हें ज्वाइनिंग के लिए बुलाया जाएगा। तब भी क्या होगा, इनमें से भी हो सकता है कि लगभग 150 स्टूडेंट जो है ज्वाइन नहीं करें, तो इसके बाद एक और लिस्ट निकलेगी और अंतिम रूप से 2 या 3 लिस्ट इसमें निकलती है और उसके पश्चात अगर कोई सीट खाली रह जाती है तो उसे बैकलॉग मानकर अगली भर्ती में शामिल कर दिया जाता है। तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट डेट थी जो कि हमने जाना है। एक बार आप फिर से देख लीजिए, प्रोविजनल लिस्ट 15 मई तक जारी होगी। इनके जिनके नाम होंगे प्रोविजनल लिस्ट में, इनके डॉक्यूमेंट 25 मई तक जमा कर लिए जाएंगे। इसके पश्चात आपका फाइनल परिणाम 10 से 12 जून तक जारी होगा और आपको ज्वाइनिंग जो है ये 1 जुलाई से 11 जुलाई के मध्य मिल जाएगी। इसके पश्चात आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट होगी और ट्रेनिंग आपकी लगभग 9 महीने चलती है। बोर्ड चाहेगा तो ये 6 महीने में भी कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन 9 महीने तक जो है आपकी ट्रेनिंग चलेगी। और ट्रेनिंग कहाँ होगी? ट्रेनिंग उन्हीं जिलों में होगी जहाँ पर सीटों की संख्या 100 से ज़्यादा है। 100 से ज़्यादा जिन भी, जिस भी ज़िले में पदों की संख्या है वहाँ पर आपकी ट्रेनिंग होगी और आपको जो ट्रेनिंग मिलेगी वहीं पर आपकी ज्वाइनिंग भी होगी, यानी कि जहाँ पर आप ज्वाइन करने वाले हैं वहीं पर आपकी ट्रेनिंग होगी। ये जो डिपेंड करेगा आपकी प्रेफरेंस पर और आपकी मेरिट क्या रहती है उस आधार पर कि आपकी मेरिट में आप कौन से नंबर पे है। उसके बाद जो प्रेफरेंस है वो आपके लिए बची है या नहीं बची है, आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस आपको मिलती है, सेकंड मिलती है, थर्ड मिलती है, वो सब डिपेंड करता है आपकी मेरिट पर कि आपकी मेरिट में आपका कौन सा नंबर है। तो ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने देखा है कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स और यही डेट्स रहने वाली है और इन्हीं दिनों में आपका फाइनल परिणाम भी जारी हो जाएगा जो डेट आपको बताई गई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही वे सभी जो चैनल पर नए होने वीडियो अच्छा लगे उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।